नमस्कार मैं हूँ मोना लिसा स्वागत है आप सभी का दूरदाशन किसान के खासकारिक्रम क्रिशी विशेश में मान लीजे कि आज आप से ये कहा जाए कि जिस जगह पर आप बड़े ही सुक्चैन से रह रहे हैं वहाँ बस कुछी सालों में आपके लिए ना खेती लाइक जमीन बचेगी ना पीने के लिए पानी तो आप क्या करेंगे बहुत संभावना है कि आपको भारी मन से उस जगह को छोड़ना पड़ेगा और किसी अंजान जगह पर फिर से जिन्दगी शुरू करनी पड़ेगी आपको शायद यकीन न हो कि आज दुनिया के करोडों लोगों के सामने यही चुनौती है बताया जा रहा है कि महज 20 से 25 सालों में दुनिया के 13 करोड से ज्यादा लोगों को मरुस्थली करन के कारण अपना घर बार छोड़ना पड़ सकता है क्या है मरुस्तली करन जिसके कारण ऐसी नौबत आ सकती है विस्थापन के अलावा और क्या-क्या समस्याएं हो सकती है आज हम क्रिशी विशेश में यही समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि मरुस्तली करण से जंग जीतने के लिए क्यूं और कैसी की जाए मिट्टी की रक्षा मिट्टी को अगर वक्त रहते बचाया न गया तो मरुस्तली करण को टालना मुश्किल हो जाएगा क्यूंकि मरुस्तली करण का दाइरा लगातार बढ़ता जा रहा है से प्रभावित हैं सबसे बुरा हाल है अफरीका का आप ये सोचने की भूल मत कीजेगा कि हमें इससे क्या क्यूंकि भारत भी इससे अच्छूता नहीं है आप शायद ये जानकर चौंक जाएंगे कि इस वक्त देश के 12 राच्यों के 37 जिले इसकी चपेट में हैं जी हां तो सबसे पहले यही समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये मरुस्तली करन क्या है और ये मानव जाती के लिए कितनी बड़ी चुनाओती है सफेताएं वहाँ पनपती हैं जहाँ पानी और उपजाव समीन हो ताकि भोजन पानी जैसी जीवन की मूल भूच जरूरतें पूरी हो सके जो धर्ती खाने को भोजन न दे सके वो धर्ती वीरान हो जाती है दुनिया के बढ़ते जनसंख्या के बीच अगर रहने लायक धर्ती सिकुडने लगे तो मानव जाती के लिए ये एक बड़े खत्रे की बात है आज हमारे सामने इसी तरह का एक खत्रा है मरुस्थली करन आज एक तिहाई भूमे पर मरुस्थली करन का खत्रा मंडरा रहा है मरुस्थली करन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जमीन धीरे धीरे खराब होती जाती है और आखिरकार अपनी उर्वरा शक्ती खो देती है जलवायू परिवर्तन या मानविय गतिविधियों समेट कई कारणों से शुष्ट, अर्धशुष्ट और निर्चल अर्धनम इलाकों की जमीन रेगिस्तान में बदलने लगती है इसके कारण प्राक्रितिक वनस्पतियों का क्षरण होता है क्रिशे उत्पादत तक कम होने के साथ पशुधन और क्षेत्र की जलवायू पर भी इसका बुरा असर पड़ता है देखे मरुस्ती करण एक बहुत बड़ी समस्या है यह इसमें क्या होता है कि जलवाय परिवर्तन हो रहा है इसकी वेज़े से जो हमारे कुछ रिलाके शुषक अर्द-शुष्य अर्द-नर्म-शुष्य रिलाके हैं उनमें मरुस्ती करण की समस्या आ जाती है और वो भूमिये जो है वो अनुप जाओ हो जाती है और खेती की योग नहीं रह जाती है अर्थार्ट मरुस्ती करण हो जाता है उसमें भारत समेत दुनिया के कई देश इस समस्या से जूज रहे हैं खाल तोर पर मौझूदा शुष्किक्षेत्रों के सामने चुनौती और भी बड़ी है संयुक्त राष्ट्र ने चेताया है कि दुनिया हर साल 24 अरब टन उपजाव जमीन खो देती है भूमी की गुणवत्ता खराब होने से राष्ट्रे घरेलू उत्पाद में हर साल 8 प्रतिशत तकी गिरावट आ सकती है यानि भूमिक शरण और उसके दुश्प्रभावों से एक सरफ जलवायों संकट और गहरा रहा है तो वहीं इससे आर्थिक नुकसान भी कम नहीं लगभग अस्ती के दशक से मरुस्तलिकरन का दंश झेल रहे करीब कचास लाख लोगों को आर्थिक सामाजे और कर्यावरं संबंधी कई मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है इन इलाकों में अगर आप जाएं तो आपको मिलेगी गरीबी, बीमारी, भोजन की कमी, पानी की कमी, जैद्यवित्ता की हानी और विस्थापन की मजबूरी जी हां मरुस्तलिकरन के कारण हर साथ लाखों लोग विस्थापित हो रहे हैं संयुक्त राष्ट के अनमान के मताबिक, दो हसार पैंतावीस तक खरीब तेरह करोर से ज्यादा लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ सकता है तो इसको रोकना एक सभी सरकारों के लिए बहुत आवश्य है कि हमारी सरकार जो है वो बहुत जागरूक है इस कारे को रोपने के लिए इस मामले में भारत की स्थिती भी कम चिंता जनक नहीं है देश की खरीब 30 फीसदी जमीन पर मरुस्थली करन का असर दिख रहा है और इसका दाइरा 96.4 मिलियन हिक्टेर तक पहला हुआ है देश का 70 प्रतिशत भौकॉलिक शेत्र शुष्क भूमी के रूप में है जिसमें से 30 प्रतिशत भूमी भूख शरण के प्रक्रिया में है और 25 प्रतिशत भूमी मरुस्थली करन के प्रक्रिया में है गुजराब के चार जिलों में महराश्ट के तीन, तमिलनाडू के पांच और पंजाब के दो जिलों में मरुस्तली करन का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है इसके अलावा हर्याणा के दो जिले, राजस्थान के चार, मध्य प्रदेश के चार, गुआ का एक, करनाटक के दो, केरल के दो, जमुकश्मीर के पांच और हिमाचल प्रदेश के तीन जिले मरुस्तली करन की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं एक रिपोर्ट के मुदाबिक दोहजार तीन पांच से दोहजार ग्यारा तिरख के बीच, भारत में मरुस्तली करन अठारा दशमलो साथ लाखे टेर तक बढ़ चुका है इन्ही समस्याओं से निपटने के लिए पूरा विश्व संयुक्त राश्ट्र मरुस्तली करन रोख्थाम अभी समय UNCCD पर सहमत हुआ और हर साल 17 जून को विश्व मरुस्तली करन और सूखा रोख्थाम दिवस मनाया जाता है भारत ने पहली बार 2019 में विश्व मरुस्तली करन और सूखा रोख्थाम दिवस के अवसर पर आयोजित संयुक्त राश्ट्र मरुस्तली करन रोख्थाम कन्वेंचन के कॉप पोटीन की मेजबानी की और 2022 में आयोजित कॉप 15 में भारत ने मरुस्ख लेकरन की रोख ठाम के लिए अपकी प्रतिवर्थतात तोहराई क्या आपको पता है मिट्टी की सिर्फ 20 सेंटिमेटर की परत बनने में 500 साल लग जाते हैं लेकिन इसे मिट्टने में बस कुछी साल लगते हैं जिस तेजी से मिट्टी अपने उर्वर्ता खोती जा रही है और उसका शरन हो रहा है देखते ही देखते कई हरे भरे इलाकों में ड्रेगिस्तान जैसे हालात बनते जा रहे हैं हमें इसकी वज़ा तो तलाश नहीं होगी ताकि इससे निपटने के उपाई ढूंडे जा सके तो आईए जानते हैं कि मरुस्तलीकरन के पीछे कौन सी वज़ें हो सकती हैं यह मिट्टी महस बेजान परत नहीं बलकि जीवन का आधार है इस मिट्टी में होते हैं कई सूख्षमजीर जो मिट्टी को उर्वर बनाए रखते हैं मिट्टी उप जाव रहे की तभी उसमें पेड़ पौधे उख सकते हैं खेती हो सकती है इंसानों के साथ साथ सभी जीव जन्तु तभी जिंदा रह सकते हैं मिट्टी के उर्वर्ता कई बातों पर निर्भर करती है मिट्टी काक्षरण प्राकृतिक वज़ों से या फिर इंसानी घल्तियों की कारण भी हो सकता है जलवायों परिवर्तन, बढ़ता तापमान और बारिश मरुस्थली करन को बढ़ा सकता है प्राकृतिक आपदाएं जैसे बाढ़, सूखा, भूसकलन, पानी का कटाव उपजाव मिट्टी का विस्थापन कर सकता है हवा के जर्ये रेद के उपजाव जमीन पर बिचने से भी भूमी के उरवर्ता कम हो जाती है मसलन सौराश्ट कच के उपरी इलाकें, नदियों से होने वाले जमीन के कटाव के कारण काफी प्रभावित हुए है हवा से मिट्टी के कटाव का सबसे बुरा असर ठार के रेतीले टीलों और रेत की अन्य संरचनाओं पर पड़ा है कचारी मैदानों में खारे भूमिगत जलसे सिचाई की वज़से लवन्ता और शार्ता की समस्या उत्पन्न हो गई है देखे मरुस्ति करण के कारण कई कारण है जिसमें कि अगर हम कहें कि इसमें जो हमारी वर्षा है प्राक्तिक आपदाएं होती हैं भू इसकलन सूखा ये सब तो हैं और पानी का कटाव हो जाता है और उपजाय भूम का विस्थापन हो जाता है तो इससे क्या होता है कि जो हमारी रेत है वो भी हवा के द्वारा उड़कर हमारे जो उपजाव खेतों पड़ती तो ये भी एक बहुत ब़़ा कारण है मरुस्तली करन के मानव निर्मित कारणों में सबसे बड़ा कारण है बढ़ती जनसंख्या इसके कारण प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव बढ़ता है घर, भोजन, चलावन बगैरा के लिए जंगलों की अंधा धुन कटाई शुरू हो जाती है जैसे जैसे जंगल से कोड़ रहे हैं मरुस्तली करन बढ़ता जा रहा है ये एक विडंबना ही कही जाएगी कि जहां मरुस्तली करन के कारण खेती योग्य भूमी कम हो रही है वहीं खेती के सही तोर सरीके नहीं अपनाने के कारण भी मिट्टी अपने उरवर्ता खो दी जा रही है अच्छे उपज लेने के लिए किसान खेती में रस्ताइमित उरवर्कों का बेतहाशा उप्योग करते हैं लेकिन इन उरवर्कों का मिट्टी में मौझूद सोश्मजीवों पर बहुती बुरा असर पड़ता है ये सोश्मजीव दरसल मिट्टी के उरवर्ता के लिए बेहत जरूरी है इसके अलावा खेतों के लगातार यहरी जुताई के कारण मिट्टी नमी खो देती है और ठोस हो जाती है इससे भी मरुसली करन को बढ़ावा मिलता है रेतीले पहाडी ढलानों में खेती, अधिक समय तक जमीन को खाली छोड़ना, घास फूस की अधिक चराई, उत्पादता और जैव विवित्ता को कम करता है एक आंकड़े के मुताबिक 2005 से 2015 के बीच भारत ने 31 प्रतिशत घास के मैदान खो दिये मिट्टी को बचाने का प्राम बाण उपाय है, इसके उपर के हरे आवरन को बनाए रखना क्रिशी विशेश में वक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद हम मिट्टी की रक्षा से जुड़े उपायों की चर्चा करेंगे आप बने रहें तूरदाशन के सान पर क्या आप किसी बीमारी से परिशान है चाहते हैं डॉक्तर की सला तो हम है आपके साथ बताएंगे आपको जीने की राह तमस्याएं आपकी समाधान देश के बशूर विशेशक्यों के घर बैठे बात करें देश के जाने बाने डॉक्तरों से हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्त किसान में हर शनिवार शाम 6 बजे से 7 बजे तक ब्रेके बाद आप सभी का फिर से स्वागत है क्रिशे विशेश में आज हम बात कर रहे हैं मरुस्तली करण की अब तक आपने जाना मरुस्तली करण क्या है और किस तरह लगातार मिट्टी के कटाव और उरवर्ता की कमी के कारण ये समस्या गंफिर रूप लेती जा रही है सतत क्रिशी के लिए समस्या को दूर करना ही पड़ेगा मिट्टी को बचाने से ही भोजन के समस्या खत्म होगी और धर्ती पर पल रहा हर जीवन सुरक्षित होगा तो आएए अब आपको बताते हैं किन उपायों को अपना कर मरुस्तली करण को टक कर दी जा सकती है अगर मिट्टी के परत एक बिचावन है जिसमें सैंकडो सूष मजीव रहते हैं और मिट्टी को खेती लायक बनाए रखते हैं तो उसके उपर लगी घास और पेड़ पौधे एक चादर है जो मिट्टी का बचाव करते हैं इसलिए मिट्टी के कटाव को रोखने का सबसे पहला उपाय है इस हरी भरी चादर को बनाए रखना पेड़ों की कटाई रोखने व्रिक्षा रोपण में तेजी लाने और मरुस्तलीक शेत्रों के अनुकूल पौधे लगाने से मरुस्तली करण को डोका जा सकता है देखें मरुस्ती करण को रोकने के लिए एक तो हमें सबसे बड़ी बात यह है कि हमें घास के मैदानों को बढ़ाना चाहिए और उनके सही इस्तमाल के लिए इस तरह के कुछ नियम भी बनाने चाहिए कि उनका सही तरीके इस्तमाल हो जिससे कि वो हमारे पश्यों को चलाने का भी काम करते रहें और हमारी जो यह समस्या मरुस्ती करण को उसको रोकने का भी काम करते रहें इस समस्या से निजात पाने के लिए क्रिशी कारियों में कुछ जरूरी सुधार लाना होगा किसानों को गहरी जुताई बंद कर मिट्टी में नमी बनाए रखने के उपाई अपनाने होंगे जैसे की मल्चिंग इसके अलाबा रासानिक उर्वरों का प्रयोग नकर प्राकृति खेती को अपनाना सबसे अच्छा कदम हो सकता है किसान अक्सर सिचाई के लिए खेतों में पानी छोड़ देते हैं और फसले बिना जरूरत पानी में डूबी रहती है इसके बजाए ड्रिप यानि टपक या स्प्रिंकलर यानि फवारा विधी से सुच्म सिचाई पधती से ज्यादा फायदा होता है साथ ही किसान फसल चक्र को प्रभावी रूप से अपना कर मिट्टी के उर्वरता को बनाए रख सकते हैं वहीं किसान शुष्ट शेत्रों के लिए उप्युक्त एक एकरत ख्रशी प्रणालियों को अपना कर प्राकृतिक संसाधनों पर पढ़ने वाले अतिरेक्त दबाव को कम कर सकते हैं और अच्छी कमाई भी कर सकते हैं किसानों को मरुभूमे के लवणता वक्षारियता को कम करने में व्यक्यानिक द्वारा सुझाए उपायों को करने के लिए प्रोथ साहित करना होगा साथ ही हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि मरुस्थली करन से बचाव के लिए जल संसाधनों का संरक्षन और समुचित मात्रा में विवेग पूर्ण उप्योग काफी कारगर भूमिका अदा कर सकती है मिट्टी और पानी जैसे संसाधन हमारे लिए बेश कीमती है इनको संजोकर रखने के लिए जहां जन अभियान चलाए जा रहे हैं वहीं सरकार के द्वारा भी कई ठोस कदम उठाए जा रहे हैं अंतराश्ट्रिय मंचो पर भी भारत ने हर बार पर्यावरन संडक्षन को लेकर अपनी प्रतिवर्धता जाहिर की है देश में बिते वर्षों में जो सबसे बड़ा बडलाव हुआ है वो है देश की क्रिशी निती में पहले हमारे देश के किसान के पास इस जानकारी का अभाव था कि उसकी मिट्टी किस प्रकार की है उसकी मिट्टी में कौन सी कमी है कितनी कमी है इस समस्या को दूर करने के लिए देश में किसानों को इसौइल हेल्थ कार्ड देने का बहुत बड़ा अभियान चलाया गया अगर हम किसे को मनुष्य को हेल्थ कार्ड दे ना तो भी अख़बार में हेड्लाइन बन जाएगी कि मोज़ी सरकार ने कुछ अच्छा काम किया यह देश ऐसा है जो सोईल हेल्थ कार्ड दे रहा है लेकिन विडिया की नजर अभी कम है पूरे देश में 22 करोड से जादा सोईल हेल्थ कार्ड किसानों को दिये गए और सिर्फ कार्ड यह नहीं दिये बलकि देश बर्मे सोईल टेस्टिंग से जुड़ा एक बहुत बड़ा नेट्वर्ग में तयार हुआ है आज देश के करोडो किसान सोईल हेल्थ कार्ड से मिली जानकारी के आधार पर फर्टिलाइजर्स और माइक्रो नूट्रिंस का उप्योग कर रहे हैं इससे किसानों को लागत में 8 से 10 प्रतिशत की बचत हुई है और उपज में 5 से 6 प्रतिशत की बड़ोतरी दिखी गई है यानि जब मिटी स्वस्त हो रही है जब मिटी स्वस्त हो रही है तो उत्पाज भी बढ़ रहा है मिट्टी को लाग पहुँचाने में यूरिया की शत्व प्रतिशत निमकोटिंग ने भी बहुत थाइदा पहुँचाया है माइक्रो इरिकेशन को बढ़ावा देने की वज़े से अटल भू योजना की वज़े से देश के अनेक राज्यों में मिट्टी की सहथ भी संभल रही है कभी कभी कुछ चीज़े अब मान दीजे कोई लेट दो साल का बच्चा बिमार है तब यह ठीक नहीं हो रही है वेट नहीं बढ़ रहा है उंचाही में भी कोई फरक नहीं आता है और मान को कोई कहे कि जरा इसकी चिंता करो और उसको कहीं सुना हो कि भई स्वास्त के लिए दूद बगेरे चीज़े अच्छी होती है और मान लो वो हर दिन दस-दस लिटर दूद में उसको स्नान करवा दे तो उसका स्वास्त ठीक होगा क्या लेकिन अकर कोई समझदार मां एक एक चमच थोड़ा सड़ा दूद उसको पिलाती जाए दिन में दो बार पांच बार साथ बार एक चमच तो दिर दिर फरक न जराएगा यह फसल का भी ऐसा ही है पूरा पानी भर करके फसल को डूबे तुझे से फसल अच्छी होती है ऐसा नहीं है बुंद बुंद पानी पिलाए जाए तो फसल ज्यादा अच्छी होती है पर ड्रॉप मौर क्रॉप अनपड माँ भी अपने बच्चे को दस लीटर दूसरे नहालाती नहीं है लिगिन पढ़े लिके हम लोग पूरा खेद पानी से पर देते हैं खार इन सारी चीजों में बढ़ला बलाने के लिए कोशिस करते रहना है हम कैट रेइन जैसे अभ्यानों के माध्यम से जल सवरक्षन से देश के जनजन को जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं इस साल मार्च में ही देश में तेरा बड़ी नदियों के सवरक्षन का अभ्यान भी शुरू हुआ है इस में पानी के प्रदूशन कम करने के साथ साथ नदियों के किनारे बन लगाने का भी काम किया जा रहा है और अनुमान है कि इस से भारत के फोरेस्ट कवर में 7400 स्क्वाइर किलोमेटर से ज़्यादा की बड़ोतरी होगी बीते आठ वर्षों में भारत ने अपना जो फोरेस्ट कवर 20,000 स्क्वाइर किलोमेटर से ज़्यादा बढ़ाया है उसमें ये और मदद करेगा साथियों भारत आज बायो डाइवरसिटी और वाइट लाइप से जुड़ी जिन नित्यों पर चल रहा है उसने वन्ने जीवों की संख्या में भी दिकोर वृद्धी की है आज चाहे टाइगर हो लाइन हो लेपर हो या फिर एलिमंट सभी की संख्या देश में बढ़ रही है धर्ती पर जीवन को बचाय रखने के लिए वनस्पती, जीवजन्तु, सबके फलने फूलने के लिए जलवायू परिवर्तन के प्रभावों को बेसर करने के लिए ठोस उपाय अपनाने ही होंगे इससे पहले कि बहुत देर हो जाए मरुस्थली करन और सूखे से निपटने के लिए विश्व बंधुत्व, सरकारी प्रयास और जन भागिदारी सभी जरूरी है चूकि भारत भी इस समस्या की चपेट में है देश के कुल भोगोलिक शेत्र का 30% हिस्सा इससे प्रभावित हो रहा है भारत इस से निपटने के लिए अपने लक्षियों और चंकल्प को लेकर इसपश्ट है हाली में भारत ने मरुस्थली करन से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट सम्मेलन की अभी समय में मरुस्थली करन से जुड़े कई मुद्दों पर अपना पक्ष रखा जैसे विस्थापन, महिलाओं और रेत और धूल भरी आंधी की समस्या को लेकर देश के प्रधान मंत्री ने अपनी बात रखी मरुस्तली करण, भूमी शरण और सूखे के कारण लोगों को अपना घरबार छोड़ कर विस्थापित होना पड़ता है इसलिए सतत क्रिशी और इससे जुड़ी मुल्य श्रंखलाओं को प्रुट्साहित कर ग्रामीर आबादी को पलायन से रोकने की कोशिश की जा रही है ग्रामीर इलाकों में ओन फॉर्म और ओफॉर्म रोजगार के अवसर बढ़ाय जा रहे है मिट्टी की शरंड को रोकने के लिए और किसानों के हित में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, मृदा स्वास्थ काड योजना, मृदा स्वास्थ प्रबंधन योजना, प्रधानमंत्री क्रिशी सिचाई योजना, प्रती बूंद अधिक फसल जैसी भारत सरकार की विभ माइग्रेशन देखा गया, लोग अपने मूल इस्थानों पर वापस लोटे और वाटर शेट कारेबल से जुड़ गए मिटी को ढग के रखना जिसे इसमें नमी वर्गरार रहे मल्चिंग करना यह सब भी एक बहुत बड़े चीजे तो अब भी आपने सुना हो गए बरतमान में नेच्रल फार्मिंग के लिए कापी जो रहे हैं यह बहुत बड़ा कदम है और यह मुझे लगता है कि मुझे लगत करने के लिए बहुत अच्छा समयधान है क्योंकि इसमें ना तो केमिकल्स वजरा यूज होते हैं ना फटलाइजर यूज होती है और इसमें आच्छा दन और मल्चिंग करके भूमी को जात समय तक ढखके रखा जाता है जिसकी वज़े से वह काफी अच्छी फटाई स्वा तो यह कई सारे कारण हैं जो हमारे जो स्की में जिसकी वज़े से जो हमारी सरकार है वो इसको रोपने के कोशिश कर रही है ऐसे समस्य ग्रस्त इलाकों में महिलाओं को खासी परिशानियों का सामना करना पड़ता है इसलिए उनका सशक्तिकरण बेहत जरूरी है ये योजना वाटरशेट समीतियों में महिलाओं के प्रतिनिधित को बल देती है पी एम के वीवाई के तहट महिला आधारित सामुदाईक संगठन जैसे स्वयम सहता समूद उप्योग करता समूद तथा किसान उत्पातक संगठन वाटरशेट कारिक्रमों को प्रुत सहित क दिया जाता है इसके अलावा इन इलाकों में चलने वाली रेद एवं धूल भरी आंधी परियाबरन और लोगों की सेहत पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है इस वक्त अधिकांश देशों में धूल भरी आंधी से संबंधित मुद्दों को हल करने के लिए आवश्र डैटा और जानकारी का आभाव है रिमोट सेंसिंग एजंसियों की मदद से भारत इस मामले में सुधार के लिए काम कर रहा है मरुस्तली करन को रूपने की मुही में जन अभ्यान बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं सबका साथ और सबका प्रयास एक दिशा में हो तो दुनि क्रिशी विशेश की इस कड़ी में आज बस इतना ही फिर हाजिर होंगे लेकर एक नया विशे तब तक के लिए दीजे इजासत आप बने रहें दूरदा शंकिसान पर कर दो दूर झाल हो ढाता है